डमरूपुर गाउं में संतोश अपनी पत्नी के साथ रहता था, संतोश अपने घर चलाने के लिए लकड़हारे का काम किया करता था, हर रोज घने जंगल में से कुछ लकडियां काट कर वो अपना घर चलाया करता था, बस इतनी सी लकडियां, इतने में तो हम बस आज का ही घ चला पाएंगे, कल आप सबेरे घने जंगल में जाकर कुछ और लकडियां तोड़ कर ले आईएगा, ताकि कम से कम चार दिन का गुजारा हो सके, सबेरे में घने जंगल जाकर तुम्हारे चूले और बाजार के लिए लकडियां तोड़ लाऊँगा, आज मैं वहाँ नहीं जा पाया, बस अब जल्दी से खाना लगा दो, मैं ताकि सुकून से सो सकूँ, सुकून से तब सोईएगा, जब सारा काम कर लीजेगा, सबसे पहले जाकर जंगल से लकडियां तोड़ कर ले आईए, इससे हमारे घर में कुछ तो अच्छा होगा, संतोष अपने कुलहडी लेकर घरने जंगल में चला जाता है, जहां कोई भी कभी कभारी जाया करता था, जैसे ही संतोष लकडिया काटने पेड़ पर चड़ता है, पेड़ की डाल संतोष का वजन थम नहीं पाती है, और संतोष नीचे कुए में गिर जाता है, वो देखता है कि चारों तरफ प्यास ही प्यास है, कुए के एक दम अंदर और एक आवाज आती है, शान्त हो जाओ, हरवड़ाओ नहीं, मैं एक जादूई कुए हूँ, डरो मत, क्या मतलब डरो मत, यहां मेरे प्राण संकट में है, और तुम कह रहे हो कि डरो मत, तुमने मुझे अंधेरे से आजाद किया, इसलिए मैं तुम्हें वर्दान देता हूँ, इस कुएं के प्याज भी जादूई है, इसमें वर्दान है कि जो इसे खाएगा, वो दो हो जाएगा, यानि उसकी एक और छवी बन जाएगी, जो उसके जैसी ही दिखेगी, और उसी ही की तरह काम और बातें करेगी, अगर ऐसा है, तो मेरी बहुत मदद हो जाएगी, खेतों में हल के लिए बाजार लकडियां ले जाते हुए, और भी है, ज्यादा खुश मत हो जाओ, इस प्याज का असर तब तक होगा, जब तक सूरज की रोशनी होगी, जैसे ही सूरज धल जाएगा, वैसे ही सारी छवी गायब हो जाएगी, इतना सुनते ही संतोश प्यास लेकर कुएं से बाहर निकल जाता है, संतोश का खुशी के कारण कोई ठीकाना ही नहीं रहता, अरे, अरे सुनती हो, ये देखो मैं क्या लेकर आया हूँ, अरे आप इतनी जल्दी आ गए, और ये क्या, हाथ में सिर्फ प्यास है, ये क्या कर दिया आपने, इन प्यास का हम घर में आचार डालेंगे क्या, तब जाकर संतोश गुन्जन को सारी बात बताता है, और गुन्जन उस बात को जूट मान कर किचन की तरफ चली जाती है, संतोश प्यास खा लेता है, और वहाँ पर दो-दो संतोश नजर आने लगते हैं, संतोश ने ये कहकर एक और प्यास खा लिया, और जिससे देखते ही देखते वो दो से तीन हो गया, ए भगवान, मुझे तो चक्कर आ रहा है, ये कैसे, ये कैसे सच हो सकता है, और फिर क्या था, संतोश ने इस चीज का फाइदा उठाया, अब उसे जैसे ही कोई काम पड़ता, तो संतोश उस प्यास को खा लेता, जैसे कि खेतों में हल चलाना, जंगल से लकडिया काट कर ले आना, या बाजार से कोई सामान लाना, या और भी कुछ, सुनिये जी, आज तो आप दो प्यास खा लीजे, हमारे खेतों में बुआई करनी है, और बाजार से खाद भी लेकर आना है, अरे इसकी चिंता मत करो, मैंने पहले से ही दो प्यास कोई से ला दिये हैं, मैं इने खा कर दिन ही दिन में सारे काम निपटा लूँगा, हो सके तो मुझे भी दे दीजे, आज घर में भी बहुत सारा काम है, पूरे घर की निपाई पुताई करनी है, और साथ में साफ सफाई भी, संतोष और गुंजन मिलकर जादूई कुए का प्यास खा लेते हैं, और तुरंथी जादूई कुए की प्यास की मदद से दोदो हो जाते हैं, और सारा काम कर लेते हैं, जादूई कुए की प्यास की खबर संतोश के बचपन के दोस्त प्यारे लाल को लग गई उसे ये पता चल जाता है कि संतोश सारे काम खुद कर रहा है बिना कोई मजदूर बुराए इस संतोश का तो कुछ करना पड़ेगा पूरा खेत अकेले ही जोद दिया बिना किसी मजदूर को बुला है देखते ही देखते जोगी जोगी से एक अमीर घर बना लिया वो भी कुछी दिनों में ऐसी कौन सी चीज उसके हाथों में लग गई है हाँ अरे वही न भीया दिन मैंने भी देखा एक गाड़ी लेने की बात कर रहा था ये सब कुछ देखकर प्यारे लाल संतोश का पीछा करता है और पीछा करते करते उसके घर चला जाता है और वहाँ जाकर देखता है कि संतोश का घर पहले से बहुत अच्छा और काफी बड़ा हो गया था जाए और जाकर कुछ और प्याज लेकर आईए ताकि सारे काम हो सके अरे हाँ हाँ भाग्यवान मैं जा रहा हूँ हाँ हाँ और हो सके तो इस बार खूब सारी खाईएगा मुझे माईके में भी कुछ काम करवाने है मैं अपने भाईयों को जादा तकलीफ नहीं देना चाहती प्यारे लाल फिर संतोश का पीछा करता है और देखता है कि संतोश जादू के कुए में जा रहा है और वो उस कुए से प्यास लाकर खा रहा है प्यास खाते ही संतोश एक से दो हो जाता है ये द्रिश्य देखकर प्यारे लाल को अपनी आखों पर भरोसा नहीं होता ओ तो ये बात है इस जादूई कुए की मदद से संतोश इतनी तरक्की कर रहा है अब मैं समझा प्यारे लाल उस कुए में चला जाता है और वहाँ जाकर उस प्यास को खा लेता है लेकिन प्यारे लाल के लालच की वज़़ से प्यास को खाते ही प्यारे लाल कुए में धसने लगता है पापी इनसान उस लकड हारे की भलाई तुझसे देखी नहीं गई जो तू यहां भी आ गया अब सजा भोगत अरे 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 बचाओ अरे बचाओ मैं अंदर जा रहा हूँ बचाओ बचाओ अरे बचाओ मुझे है प्यारे लाल की आवाज सुनकर संतोश उसे बाहर निकालता है आज तो तू बच गया अगर अगली बार कुएं और संतोश की तरफ देखाना तो समझ लेना तेरी खैर नहीं इतना सुनते ही प्यारे लाल वहां से दुम दबाकर भाग जाता है सारी बाते संतोश घर जाकर गुझनन को बताता है पहले तो गुझनन खबरा जाती है लेकिन संतोश को सही सलामत देखकर वो उससे कहती है शुकर है कि आप सही सलामत है वरना पता नहीं क्या हो जाता मैं तो यह सोच भी नहीं सकती हूँ जी बगवान करे अब हमारे परिवार पर कोई और मुसीबत ना आए किसी और की बुरी नजर ना लगे सब कुछ अच्छा हो संतोश और गुंजन अपनी आगे की जिन्दिगी खुशी-खुशी बिताने लगते हैं